ये अर्निंग शुरू होती कैसे है? जैसे ही आपने डी फार्मेसी कंप्लीट किया, अब आपके पास लाइसेंस आ जाता है, मतलब कि PCI, pharma council of India. B pharmacy जहां चार साल का है, चार साल एक कोर्स को कंप्लीट करने में आप देते हो, वही डी फार्मेसी दो साल का है, आपको लाइसेंस मिल जाएगा। बट लाइसेंस लेने के बीच में भी एक अड़चन है, वो है एग्जिट टेस्ट। तो दोस्तों आज अपनी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा डी फार्मेसी के बारे में। बहुत सारी वीडियोस आपको हमारे इस चैनल पर देखने को मिल जाएगी जो हमने D pharmacy, B pharmacy, M pharmacy पर बनाई है, और भी बहुत सारे कोर्सेज पर हमने वीडियोस बनाई है, क्योंकि हमारा ये कि एजुकेशनल चैनल है, हम कोशिश करते हैं आप तक पूरी जानकारी पहुंचाने की। दोस्तों होता क्या है कि डी फार्मेसी आप करना चाहते हो, आप किसी भी स्टेट से हो, आपने अभी अभी बारहवीं पास की है, बारहवीं पास की है, आपके पास जितने मार्क्स चाहिए उतने मार्क्स हैं। अब आप डी फार्मेसी के लिए कोई कॉलेज या कोई UNIVERSITY आप सर्च करते हैं, फीस जो देनी है वो भी आपके पास है, आप उसका अप्रूवल भी देख लेते हैं। बट यहां पर कुछ चीजें होती हैं कि आप डी फार्मेसी ही करोगे या बी फार्मेसी भी कर सकते हो, या फिर डी फार्मेसी करने के बाद स्कोप्स क्या है, फीस कितनी है, एलिजिबिलिटी कितनी है, ऐसे कई सारे सवाल जो आपके दिलों में आते हैं। साथ में अब तो एक एग्जिट टेस्ट भी आ गया है कि एग्जिट टेस्ट आपको देना होगा, तभी माना जाएगा कि आप क्वालिफाई हो, तभी आपको माना जाएगा कि आप उसके लायक हो कि किसी को आप मेडिसिन दे सकते हो। तो ज्यादा कुछ जानने के लिए डी फार्मेसी के बारे में बहुत सारी बातें बताऊंगा और मैक्सिमम डाउट्स आपके क्लियर मैं कर दूंगा अपने इस वीडियो के माध्यम से। ज्यादा कुछ जानने के लिए डी फार्मेसी के बारे में दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। दोस्तों डी फार्मेसी एक ऐसा कोर्स है कि जिस कोर्स को करते ही कहीं ना कहीं किसी तरह से आपकी अर्निंग शुरू हो जाती है। ये अर्निंग शुरू होती कैसे है? जैसे ही आपने डी फार्मेसी कंप्लीट किया, अब आपके पास लाइसेंस आ जाता है, मतलब कि PCI, pharma council of India. Pharma council of India जो है वो अप्रूवल देता है किसी भी कॉलेज को या किसी भी UNIVERSITY को कि आप अब D pharmacy, B pharmacy, M pharmacy करा सकते हो। अपने देश में जो काउंसिल बॉडी है जो इसे मान्यता देता है वो पीसीआई है। पीसीआई कैसे काम करता है डिटेल्ड में वीडियो अवेलेबल है हमारे चैनल पर, लास्ट में वीडियो लगा भी दूंगा और डी फार्मेसी बी फार्मेसी में डिटेल में जो हमने डिफरेंस बताया है वो भी लगा देंगे, उन वीडियोस को आप देख लेना। डी फार्मेसी करने के लिए बारहवीं आपका पास होना चाहिए, बारहवीं पास कर लो किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से, आपके पास मिनिमम 50% मार्क्स होनी चाहिए, 50% मिनिमम मार्क्स है, अब आप यहां पे डी फार्मेसी कर सकते हो। आपके पास अगर गैप भी है, एक दो तीन साल का गैप है तो भी आप कर सकते हो। ज्यादा UNIVERSITIEZ सवाल पूछेंगी नहीं, सिर्फ आपसे वो प्रूफ मांगेंगे कि जो गैप सर्टिफिकेट जो एक बनता है, गैप सर्टिफिकेट किसी भी नोटरी से आप बनवा सकते हो, वो सबमिट करोगे तो आपका एडमिशन हो जाएगा। बी फार्मेसी जहां चार साल का है, चार साल एक कोर्स को कंप्लीट करने में आप देते हो, वही डी फार्मेसी दो साल का है, दो साल में कोर्स खत्म हो जाता है। मतलब कि इतना लंबा टाइम नहीं होता, लाइसेंस आपको मिल जाएगा, कहीं भी pharmacist आप बन सकते हो, अपनी फार्मेसी की आप शॉप खोल सकते हो, किसी भी जाके आप hospital में जा सकते हो, नौकरी ले सकते हो, फार्मेसी की बहुत सारी कंपनीज हैं वहां आप जा सकते हो, ऑप्शंस बहुत सारे हैं। फीस भी ज्यादा इतनी हाई नहीं होती है डी फार्मेसी की। डी फार्मेसी की किसी आप कॉलेज से करते हो डी फार्मेसी तो मैक्सिमम एक लाख में आपका एडमिशन दो साल के लिए हो जाएगा। पर आप अगर प्राइवेट UNIVERSITY की तरफ रुख करते हो तो यहां पर गवर्नमेंट UNIVERSITY के जो कॉलेजेस होते हैं उनसे फीस कहीं ज्यादा होती है, डबल ट्रिपल का अंतर पड़ता है। मतलब कि जहां कॉलेजेस में फीस आप एक साल की पचास साठ हजार रुपए दे रहे थे, अब यहां पर पर सेमेस्टर की फीस उतनी होगी, क्योंकि आप जब कोर्स को कंप्लीट करते हैं, मतलब कि लगभग दो साल की फीस आपको दो लाख से ढाई लाख के बीच में प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में देनी पड़ सकती है। डिपेंड करता है किस UNIVERSITY में आप जाके एडमिशन ले रहे हो। अब मैक्सिमम स्टूडेंट्स वो आते हैं जो कहीं ना कहीं किसी भी शॉप पे काम कर रहे हैं या ऑलरेडी वो मेडिसिन लाइन में है, अब उन्हें D.Pharmacy करना है, सिर्फ और सिर्फ उन्हें वो डिप्लोमा लेना है, सिर्फ वो आपके पास आ जाए तो आपको लाइसेंस मिल जाएगा। बट लाइसेंस लेने के बीच में भी एक अड़चन है, वो है एग्जिट टेस्ट। और अब एग्जिट टेस्ट दिए बिना आप pharmacist नहीं बन सकते। मतलब कि pharmacist बनना चाहते हो, ये एंट्रेंस आपको देना होगा, एग्जिट टेस्ट आपको देना होगा, नॉलेज आपको होनी चाहिए, ऐसा नहीं बिना पढ़े ही आप पहुंच गए। हालांकि तो टफ नहीं आता, बट हाँ फिर भी आपको देना पड़ेगा। एलिजिबिलिटी जैसे मैंने आपको बताया कि दो साल की होती है, दो साल का एक कोर्स है, दो साल में कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। फीस के बारे में मैंने आपको बताया, पर आप ये बात जरूर जान लें, ऐसी ही UNIVERSITY या कॉलेज से करें जो पीसीआई मान्यता प्राप्त हो, ऐसे कहीं जाके एडमिशन ना ले लें। और यह भी देख लें कि जितनी सीट्स अलॉट है, कहीं ऐसा तो नहीं कि सीट तो साठ है, एडमिशन ले लिए दो सौ उस UNIVERSITY ने। एमपी में एक बहुत बड़ा रैकेट पकड़ा गया था, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज को प्रॉब्लम हुई थी और अभी भी वो प्रॉब्लम चल रही है। UNIVERSITY में एडमिशन लेने से पहले जरूर देख लें पीसीआई की मान्यता है या नहीं, UNIVERSITY के स्कैम में तो नहीं, या UNIVERSITY ने पहले जो स्टूडेंट्स पास किए हैं उन लोगों को लाइसेंस भी मिला है या नहीं, या कहीं वो किसी प्रॉब्लम में तो नहीं फंस गए। ये बातें आप जरूर देख लें D.Pharmacy करने से पहले। दोस्तों उम्मीद करता हूं जो कुछ मैंने आपको बताया D.Pharmacy के बारे में आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई सवाल आपके दिल में है, कमेंट बॉक्स में आप सवाल पूछें। एडमिशन रिलेटेड कोई क्वेरी है आप हमें व्हाट्सएप करें, हम आपको उसका भी रिप्लाई करेंगे। और अगर कहीं से भी जुगाड़ से कोई D.Pharmacy आपने ले ली है, वेरीफाई करवा लें, वरना आपके साथ प्रॉब्लम फ्यूचर में जरूर हो सकती है। अच्छा लगा आज का वीडियो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोस आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।